हेलो फ्रेंद्स गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू जॉब सद्डा एंड वेलकम टू इंडियन आर्ट कल्चर एंड हरिटेज लेक्चर सीरीज राइट आपके स्लेबस जो अभी आपका JKSB ने डिफरेंड डिफरेंड पोस्ट के लिए मेंशन किया है अब अपने स्लेबस में देखेंगे कि वहाँ पे इंडियन कल्चर एंड हरिटेज ऐसा एक कुछ वर्ट लिखे गए हैं अब जो ये इंडियन आर्ट कल्चर एंड हरिटेज ज अगर आप मेंसे किसी नहीं भी यूपी एसी के एक्जाम का यहां केस के एक्जाम का स्लेबस देखा होगा तो उसमें भी ये इंडियन आर्ट कल्चर एंड हरिटेज मेंशन है राइट वालों को क्या सोग चड़ा है कि उन्हें सीधा वही जो पॉइंट्स लिखे हैं वही पूरे पूरे उन्हें यहां पर आपके स्लेबस में लिख दिये हैं तुदा कॉपी कर लिया है एक हिसाब से मैं कहूंगा आपको लेकिन उसमें क्या पढ़ना है ये मैंशन नहीं है क्योंकि इंडियन आर्ट कल्चर हरिटेज खुद में ही एक साथ सो से आठ सो पेज का एक यां दो सवाल आएंगे तो आप बोलेंगे कि सर ने पढ़ाया जिया था राइट यही बोलोगे ना कि इतना पढ़ा लिया एक मेने से पने 40 लेक्चर देख लिये और आया कितना एक सवाल यां दो सवाल क्यूंकि आपके जेके सिस्पी के एक्जाम में जहां ये मैंशन है महाल मैंशन क्या है Indian culture and heritage and freedom struggle moment तो आप expect कर सकते हैं कि इस portion से आपको paper में एक या दो सवाल आएंगे इससे ज़्यादा नहीं आएगा आपको इस portion से एक सवाल आएगा या आपको दो सवाल आएंगे उससे ज़्यादा expect नहीं कर सकते कि आपको culture heritage part से जरा सवाल JKSB के exam में पूछे जाएगा जो भी आपका recruitment test होगा इस से जरा सवाल उसमें बनते नहीं है right but we have to be prepared हम एक मैं आपको क्या बोलूँगा एक जो भी important topics आपके JKSB exam में पूछे जा सकते हैं plus जो भी current में चल रहे हैं जो इंटरफेर्स में चल रहे हैं उनको हम बड़े अच्छे से बड़े बारीकी से एक briefly उनको explain करके कुछ in a few lectures हम इस culture and heritage को खतम करेंगे right जो important topics हैं उनको हम लोग discuss करेंगे जो आपका Indian art culture and heritage होता है basically इसको अगर मैं आज introduction lecture में थोड़ा आपको में आच्छे से explain कर लेता हूँ आज कि भाई इसको हम लोग एक होता है visual art, एक होता है performing art और third जो topic है आपका that is miscellaneous topics, जो miscellaneous topics है वो इसके अंडर आते हैं, तो हम अपने art, culture और heritage को तीन हिस्सों में, तीन मुक्तलिफ हिस्सों में इसको divide करते हैं, एक आता है visual art, second one is performing art, और third is miscellaneous topics, अब यह visual art क्या होता है, visual माने, जो अपनी naked eye से देखते हैं, आप कहीं किसी किले को देखने चलेगे, किसी मंदिर को देखने चलेगे, किसी गुर्दवारा को देखने चलेगे, किसी मस्जिद को देखने चलेगे, तो वहां का, जो आप देखते हैं, बिल्डिंग देखते हैं, अर्किटेक्टर देखते हैं बोलते हैं, बाई, क्या काम किया है इस कार्यगर ने, क्या बहतरीन किसम की कारीगरी है, है था न? आप जब उसको देखते हैं, उस building को, ठीक कि, इस उस monument को आप देखते हैं, जो विक्तिव साइट को perform करते हैं ऐसे आप गाना गाते हैं आप dance करते हैं अप आक्टिंग करते हैं थेटर में लोग acting करते हैं circus shows होते हैं puppetry shows होते हैं तो वह सब क्या है, performing art आपientos GUY बोलते हैं कि बाई क्या बहतेरीन कलाकारा है या क्या बहतरीन अदाकारा है ये ठीक है हम ऐसे बोलते हैं कि वाई क्या बहतरीन एक्टर है एक्टरस है क्या wonderful he sings wonderfully right कितने अच्छा गाना गाती है ये right so उसको हम लोग रखते हैं performing art में और थर्ड होते हैं miscellaneous topics जैसे आपका languages हो गया religion हो गया literature हो गया numismatics हो गया right वो सह हम लोग miscellaneous topics में रखते हैं अब हमारे exam point of view से ये भी इसके भी कुछ topics important है इसके भी कुछ topics important है और इसके भी कुछ topics important है so हमें कुछ important topics visual art से भी पढ़ने हैं कुछ यहां से भी कुछ यहां से भी right तो अब visual art में हमें क्या-क्या पढ़ना है वो मैं discuss करूँगा आपके साथ, right? हमें visual art में क्या-क्या पढ़ना है? visual art Visual art में जो हमारा सबसे पहला topic रहेगा, right? Visual art में जो हमारा सबसे पहला topic रहेगा, वो क्या रहेगा? That will be architecture of India आर्किटेक्चर ओफ इंडिया एक तो हम लोग यह पढ़ेंगे आर्किटेक्चर ओफ इंडिया दूसरा हम पढ़ेंगे आइकोनोग्राफी ओफ इंडिया राइट थर्ड पैंटिंग्स ओफ इंडिया यह भी वीजूल आर्ट में आता है आर्किटेक्चर आइकोनोग्राफी पैंटिंग्स राइट तो यह तीन टॉपिक्स जो हैं यह आपके वीजूल आर्ट में आते हैं किसमें आते हैं वीजूल आर्ट में आते हैं किसमें वीजूल आर्ट में अ आप आइकनोग्राफी को आप लिख सकते हैं इसको स्कल्प्चर भी बोल सकते हैं आप इसमें एक फॉर टॉपिक भी जोड सकते हैं डाट इस पॉटरी पॉर्टरी को भी आप जोड सकते हैं क्योंकि पॉर्टरी इंडिया में इंडेस वैली सिवलाइजेशन के टाइम से चल रही है उससे पहले भी ठीक है अगर इंडेस वैली से पहले हम पैललिथिक, मिजवलिथिक, नियोलिथिक नियोलिथिक एज में यूटेंसिल आ चुके थे, ठीक है पॉर्टरी तब से चल ही रहा है यह चार टॉपिक्स बड़े इंपॉर्टेंट है वीजोल आट के अंतरगर आते है लेकिन जो हमारा GKSB का एक्जाम है हमारा मोर और लेस जो फोकस होगा एक तो इस पे होगा, आर्किटेक्चर पे आर्किटेक्चर आफ इंडिया पे हम फोकस करेंगे और दूसरा पेंटिंग्स पे हम फोकस करेंगे जादा, हम इन दो टॉपिक्स पे जादा फोकस करेंगे क्लियर अब आर्किटेक्चर आफ इंडिया की एगर मैं बात करूँ आपके साथ, कि इसमें क्या आता है, अगर मैं architecture of India की बात करूँ, हम इसमें क्या क्या पढ़ेंगे, आर्किटेक्चर में, आपको पता ही होगा कि जो हमारी अगर हम बात करते हैं एंशन मेडिवल मॉडर्न हमारी हिस्ट्री की बात करते हैं आपका एंशन्ट का भी है आपका मेडिवल का भी है मेडिवल हिस्ट्री और देन आर्किटेक्चर आपका मॉडर्न में भी आता है एंशन्ट में अगर मैं बात करूं एंशन्ट के अंतरगत कोन कोन आता है तो अंडर एंशन्ट अगर हम बात करें तो इसमें आएगा सबसे पहले आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन इसका एक बड़ा इंपोर्टन टॉपिक है इंडस वैली सिविलाइजेशन के बाद जो इंपोर्टन टॉपिक है वो हम पढ़ेंगे मोर्याज और मोर्याज के बाद गुपताज medieval में जो important है एक आएगा दिल्ली सल्तनत और यह आएगे मुगल्स और मुगल्स के बाद modern में आप British time जिसको हम लोग इंडो सारा सेनिक आर्किटेक्चर कहते है ठीके बाद यह इसके अंडर आते हैं आर्किटेक्चर के अंतरगत यह सब चीजे पढ़नी है तो कि अभी ancient history में यह medieval architecture, modern architecture इसमें different different type different different dynasties आई, different different rulers आई और हर किसी के rule में different different चीजे हुई आर्किटेक्चर में जैसे ही, इस्लाम आता है जैसे हम लोग ancient से medieval shift होते हैं इस्लाम आता है तो हम लोग tribate एक style of architecture आई उप बुलते हैं, tribate style of architecture ट्राइबेट style of architecture जैसे ही इस्लाम आता है दिल्ली सल्टनत होता है तो हम लोग tribal style of architecture से हम लोग shift कर जाते हैं ठीक है with the coming of islam with the formation of dillie sultanate changes हुई architecture में इंडिया में उससे पहले हम लोग tribal style of architecture को follow करते थे लेकिन जैसे ही muslims का जहां पे rulers आएं जादा दillie sultanate का पूरा formation हुआ हम इस tribal style of architecture से shift होगे कहाँ पे हम इससे shift होगे arcute style of architecture की तरफ मतलब अब हमें जो भी monuments देखने को मिलेंगे उसमें आपको ये arc वाला feature देखने को मिलेगा पहले ये arc missing हुआ करता था ये arcs नहीं थे ठीक है पहले tribal style of architecture normal ऐसा होता था ठीक है lines ठीक है लेकिन arcute style of architecture में आपको arcs आपको domes देखने को मिल गए और जैसे ये arcute style of architecture आया तो आपको देखने को मिला कि भाई भारत में भी construction में अब क्या अब lime use हुए होए जाने लगा sandstone का इस्तिमाल हुआ mortar का इस्तिमाल हुआ जो की पहले इस्तिमाल नहीं हुआ करता था अब उसका इस्तिमाल होने लगा तो with the coming of different different dynasties जैसे जैसे आई हमारा style of architecture भी change होता गया so ये architecture जो है it is very very important from exam point of view इसको तो हमें discuss करना ही करना है और बड़े अच्छे से इसको discuss करना है right so this was all about Indian architecture अब आप बात करोगे iconography की हम बात मैं iconography की बात करो right iconography यानि sculptures iconography की बात करते हैं so iconography में भी हमें ये तीनों चीजे पढ़नी है जैसे iconography में हम पढ़ेंगे Indus Valley civilization में क्या iconography थी ठीक है Indus Valley civilization के बात हम पढ़ेंगे Morian time पे क्या था और यहीं पे Morian time के बाद जब पोस्ट Morian period आता है तो three schools जो develop हुए उनको पढ़ेंगे तीन school of sculpture making develop हुए कितने school develop हुए तीन schools of sculpture art developed त्री schools of sculpture art developed अब यह आपको यह तीन schools कौन से हैं यह आपको पता होने चाहिए भई यह तीन schools कौन से हैं यू शुड़ नो अबाउट दीस तो सबसे पहला school था क्या गंदारा आठ यह गंदारा स्कूल इसको आप अगला है मथुरा आठ और third one is अमरावती तो यह तीन schools of sculpture art develop हुए भारत में तो इनके बारे में भी हम पढ़ेंगे गंदारा आठ मथुरा आठ और अमरावती आठ यह तीन हमें पढ़ने है ठीक है बड़े अच्छे से इनको भी पढ़ेंगे so IVC पढ़ा मोरियन पढ़ा और मोरियन के पोस्ट मोरियन पीरिड आता है उसमें three schools of sculpture art develop हुए भारत में उनके बारे में हम पढ़ेंगे then इसमें आइकनोग्राफी में आपका गुपता एंड पोस्ट गुपता पीरिड भी है गुपता एंड पोस्ट गुपता पीरिड और उसके बाद सबसे एंड में मॉडर्न पीरिड आइकनोग्राफी भी ऐसे ही डिविजन है इसमें जो सबसे important है वो यह चीजे है जो यह तीन school of art develop हुए गंदारा आर्ट, मतुरा आर्ट और अमरावती आर्ट तो यह तीनों आइकनोग्राफी में डिसकस करने है मैं आपको अभी एक basic syllabus बता रहा हूँ कि इंडियन आर्ट कल्चर में आता क्या-क्या है उसके बाद मैं आपको यह बताऊंगा कि हमारे exam point of view से important क्या है तो यह भी हमें अगर आप देखा देया है तो यह भी एक important topic है इसमें iconography नेक्स आता है आपका इंडियन paintings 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 जो थी वो इंडियस वाली civilization से ही टाइम हुई आपको यह बिमबेट का caves बिमबेट का caves है आपके कहां पे आए यह मद्य परदेश में तो यहां पे आपको क्या मिलेंगे? cave paintings बिमबेट का मद्य परदेश में आपको cave paintings मिलेंगे और यह आई वी से से भी पहले के मलब जहाँ जब early man की हम बात करते हैं तब के आपके यह cave paintings है वहां पे right? so paintings में जो important हमारे exam point of view से है हम उसमें क्या क्या पढ़ेंगे? एक तो हम पढ़ेंगे murals या जिसको हम लोग mural painting कहते हैं इसमें भी regional गुपता इसके टाइम पे develop हुआ इसमें भी regional schools डेवलप हुए बात में तो mural painting पढ़ेंगे मुगलों के टाइम पे था miniature painting तो यह miniature painting भी हम पढ़ेंगे कि miniature painting क्या क्या था इसमें क्या क्या developments हुई right? mural painting, miniature painting then इसमें हम लोग regional paintings के बारे में भी पढ़ेंगे regional paintings with the decline of Mughals regional painting school जो थे वो develop हुए regional painting में जो एक निकल के आया उसको हम बोलते है राजस्थानी और एक जो निकल के आया उसको बोलते है पहाडी पहाडी में दो बने एक बना बसोली और एक बना कांगडा right? तो पहाडी, राजस्थानी regional paintings में राजस्थानी paintings पहाडी paintings पहाडी paintings में भी दो बसोली paintings और कांगडा paintings जो कि हमारे exam points से बड़ा important है so paintings में mural paintings, miniature paintings regional paintings, cave paintings right? इसके अलावा हम लोग आज भी अपने घरों में इस्तिमाल करते हैं, उसको बोलते हैं हम लोग क्या? floor decoration techniques हम घरों के बाहर अलपन, रंगोली बनाते हैं right? तो यह floor decoration तकरीक हर किसी state में रंगोली का different different नाम है, वो क्या नाम है? वो आप से exam में पूछा जा सकता है वो हम पढ़ेंगे और इसके बाद सबसे important जिसको हम लोग क्या बोलते हैं modern paintings modern paintings तो modern paintings के बारे में भी पढ़ेंगे अब modern paintings में आपको बड़े-बड़े नाम है जैसे राजा राजा रवी वर्मा, इनके बारे में पढ़ेंगे यह कौन है? इनको क्या इनका nickname है? सब्रेक्यूट क्या है? राजा रवी वर्मा एम फुसेन को पिकासो ऑफ इंडिया कहा जाता है क्या कहा जाता है एम फुसेन को पिकासो ऑफ इंडिया इनको कहा जाता है वैसे ही राजा रवी वर्मा को राजा रवी वर्मा को कहा जाता है राल्फ ऑफ इस्ट र-a-l-p-h इनको कहा जाता है राल्फ ऑफ इस्ट र-a-l-p एक इनको कहा जाता है राजा रवी वर्मा को राइट सो यह सब इंपोर्टेंट चीजे हैं इंडियन पेंटिंग्स में हम इन सब चीजों को कवर करेंगे और जैसे ही आर्किटेक्चर इंपोर्टेंट है इसमें काफी सारे आपके इंडियन पेंटिंग से उसमें डिसकस करेंगे तो यह सब हमें जो इंडियन पेंटिंग से उसमें डिसकस करना है अब फेमस पेंटिंग जैसे एक फेमस पेंटिंग है जिसका नाम है बनी ठनी यह एक पेंटिंग का नाम है एक लेड़ी की एक वुमन की एक पेंटिंग है क्या पेंटिंग का नाम है बनी ठनी बनी ठनी को क्या बोलते हैं बनी ठनी को हम बोलते हैं क्या इट इस नोन आज di Mona Lisa of India Mona Lisa painting देखी है ना वैसे ही बनी ठनी को बोलते हैं Mona Lisa of India क्या बोलते हैं Mona Lisa of India so this bunny ठनी इस बनी ठनी जो है वह राजिस्थानी यह राजिस्थानी स्कूल आफ पेंटिंग के अंडर आता है किसके अंडर आता है राजिस्थानी स्कूल आफ पेंटिंग बनी ठनी कम्स अंडर राजिस्थानी स्कूल आफ पेंटिंग इसको मोना लीजु आफ इंडिया बोलते है ठीक है इसको बनाया किसने था Mr. Nek नहीं, right just I need to remember this right, बनी ठनी को बोलते हैं हम लोग Mona Lisa of India और अगर अप UPC का exam उठाएंगे right, UPC का exam तो उसमें ये सवाल बड़ी बार पूछा गया है, ठीक है बड़ी बार पूछा गया है कि बनी ठनी जो है ये किसको बिलॉंग करती है so, बनी ठनी जो है it is बिलॉंग टू राजिस्थानी, ठीक है school of architecture और बनी ठनी school of architecture बनी ठनी को paint painter जो थे इसके printed by निहाल चंद और जो बनी ठनी राजिस्थान school of painting है, राजिस्थान school of painting में एक और मतलब इसका एक further subdivision उसको बोलते है किशन किशनगडी painting, ये किशनगडी painting के अंडर आता है, राजिस्थानी स्कूल में कौन बनी ठनी, painter कौन थे इसके painter थे निहाल चंद, लेकिन ये किसके pattern age के अंडर था किसने इसको किशनगडी को किशनगडी painting को किसने pattern age दी उसका नाम था राजा सामन्त सिंग, तो ऐसे सवाल आप अपने exam में expect कर सकते हैं कि बनी ठनी को क्या बोलते हैं मोना लीज ओफ इंडिया, किसने इसको paint किया, इसको paint किया निहाल चंद ने, किस school of thought के अंटर आता है राजिस्थानी, राजिस्थानी में ये किशनगडी painting किया आता है, अब किशनगडी painting जो school of painting है, इसको किसने pattern age दी, इसको pattern age दी, राजा सामन्त सिंग ने किसने pattern age दी, राजा सामन्त सिंग ने तो ये different different जो regional schools of thought है, इनको हमें पढ़ना बड़ा ज़रूरी है, हमारे exam point of view के साब से, जो ऐसे questions है these are most important questions from our exam point of view, तो ऐसे questions हम लोग को discuss करने ही करने है, राइट, अब painting के बाद जो next है I hope आपने इस अब note कर लिया होगा राइट, निहाल चंद painter थे, pattern age किशनगडी painting के राजा सामन्त सिंग थे बनी धनी को Mona Lisa of India I guess in 2019 के UPC के paper में ये सवाल आ चुका है ठीक है, बनी धनी को लेके सवाल आया है So, बड़ा important topic है Then, हम discuss करेंगे इसके बाद pottery ठीक है Pottery में भी different different चीज़े हुई, पहले हमारी pottery normal होती थी फिर वो colored बनने लगी अब इसमें हम लोग पढ़ेंगे कि बाई, IVC में क्या था pottery में, गुपता टाइम पे क्या था, ठीक है Moriaz के टाइम पे क्या कुछ हुआ, क्या इसमें की नहीं हुआ, ठीक है जब early man हुआ करता था IVC से पहले, पैललिथिक, नियोलिथिक, मिजोलिथिक में, क्या उसमें pottery के कोई हमें अभी तक मिले हैं, क्या सबूत मिले हैं कि नहीं मिले हैं, किस टाइब की pottery थी, हम pottery में जमु कश्मीर की बात भी करेंगे यहां पे, right, कि नियोलिथिक साइट्स जो हैं यहां पे, क्या वहां पे जो जमु कश्मीर में नियोलिथिक साइट्स है, जैसे जमु कश्मीर में नियोलिथिक साइट्स है, एक साइट है बुर्जा होम क्या यहां कोई सबूत मिला है एक site है गुफ क्राल क्या यहां कोई हमें सबूत मिला है तो इनको भी हम लोग discuss करेंगे pottery के अंडर यह सब pottery के चीज़े आती है then visual art में हमारे यही सब है then comes your performing art right visual art हो गया अब बात करते है performing art की performing art अब performing art में हमें क्या क्या पढ़ना है तो सबसे पहले Indian music ठीक है Indian dance music और डान्स सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि भाई हम खुद इसके शोकीन होते हैं तो यह सबसे इंपॉर्टेंट है then Indian Puppetry आप देखते हैं ना Puppetry का शोज होते हैं then Indian Circus और फिफ्ट इंडियन ठीएटर तो यह सब चीजे performing art में आते हैं Music, Dance, Puppetry, Circus और ठीटर अब इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है that is Music and Dance यह हमें पढ़ना ही पढ़ना है कि भाई different different dance forms कोन से है इनको perform कोन करते हैं अगर dance की बात करते हैं जैसे कथे हैं सवाल आजाता है paper में कि भाई कथेख इंडिया में किस state से लिया गया है कहां कि येज़रा perform किया जाता है यह कोई जैसे original dance है जैसे भी हू भी हू एक additional dance form है यह बीहू कहां perform होता है, जैसे बीहू आपका आसाम में होता है, similarly, मनीपूरी डान्स है, यह कहां होता है, अब मनीपूरी डान्स कौन-कौन साथ वो famous dancers है, जो मनीपूरी डान्स perform करते हैं, वो कौन है, क्या जैसे music में कौन से instruments use होते हैं, यह हमें पढ़ने हैं, ठीक है, तो रॉड पपिट्री है, गलव पपिट्री है, स्ट्रिंग पपिट्री है, स्ट्रिंग पपिट्री को हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं, कट पुतली, बोलते हैं, वो दागों से जुड़े होते हैं, वो गाना बना चलता है, तो उसी साब से हमको नचवाते हैं, कोई कहान नहीं होती है drama होता है सब स्ट्रिंग बेस्ट होता है राइट शैडव पोपेटरी क्या होती है कि भाई एक परदा लगा ता पीछे आप इसमें आप अपनी शैडव से डिफेंट डिफेंट इमेज की formation करते हैं आप देखते होंगे काफी सारे talent shows में ऐसे लोग आते हैं जो participate करते हैं shadow puppetry go right so puppetry भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप होती है rod puppetry glove puppetry shadow puppetry string puppetry right similarly जैसे सरकस है क्या origin था theater का क्या origin था कैसे हुआ किसका ज़ादा योगदान है right कौन-कौन सी languages में theater होता है तो यह सब चीज़े आपके performing art के अंतरगत आ जाती है so visual art हो गया performing art हो गया इसके बाद है miscellaneous topics जो आपके miscellaneous topics है miscellaneous topics में जो सबसे important है सबसे important नमबर वन पर उसको में रखूंगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे UNESCO World Heritage Sites in India बारत में कितनी है तो total करीब-करीब 40 sites है बारत में UNESCO World Heritage Sites तो इनको हमोग पढ़ना है बड़ा important topic है UNESCO World Heritage Sites का UNESCO World Heritage Sites के बार जो सबसे important है that is cinema है ना cinema यह भी पढ़ना है हमें कि वह cinema में क्या है देन रिलिजिन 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 फोर्थ हम लोग पढ़ेंगे लैंग वेजिस राइट देन फेर्स एंड फेस्टिवल्स यह सब आपका UPC का topics है जिसमें UPC exam में यह सब आपको पढ़ना ही पढ़ना पढ़ता है देन आपके cultural institutions अब cultural institutions क्या होते हैं जैसे सहित्य academy संगीत नाटक academy वो क्या है वो उनके बारे में पढ़ना देन आपके जो different different awards दिये जाते हैं आपके artists को उनके बारे में पढ़ना इसके के अलावा जो coinage है कि किस प्रकार के coins हमारे ancestors यहां इसको हम लोग numismatics भी बोलते हैं numismatics इसको पढ़ना तो यह different topics आपके miscellane topics है UNESCO World Heritage sites cinema religion language fairs and festivals cultural institutions awards coinage numismatics right our literature भी हम लोग पढ़ते हैं ठीक है तो यह सब आपके different different topics है जो आपको पढ़ने है under your Indian art culture heritage में यह आपसे expect कर रहे है ठीक है जेके एसस भी आपसे expect कर रहा है कि जितना भी मैंने पिछले 20-25 मिनट में जितने भी topics आपको लिखे जितना पढ़ने लिखा यह आप पढ़े इस exam के लिए और questions कितने आएंगे एक यहां दो इससे जारा questions तो नहीं आएंगे न क्योंकि इतना ऐसा नहीं है कि बीस नंबर का आपको आटन के पर में आ जाए यह है नहीं right so expect कर रहे है कि आप यह सब चीजे पढ़े questions आएंगे एक यहां दो अब मैं आपको पढ़ा भी दूंगा आप बोलेंगे सर आप इतना ज्यादा पढ़ा लिया हमें question paper में एक question आया और अगर हम लोग output भी देखे इतना सारा पढ़ने के बाद अगर एक question आता है तो इससरा जासर बोलेंगे छोड़ी देते हैं ना कुछ और चीज़ पढ़ लेते हैं उसको complete कर लेते हैं ताकि paper clear हो जाए तो हमें छोड़ना नहीं है पहली बात ठीक है दो नंबर भी बहुत होते हैं है ना आज कल आप देखोंगे कितना neck to neck competition है एक एक पॉइंट पे 5-5-6-6 लोग है क्योंकि भी percentile method follow कर रहा है JKSSB इसमें neck to neck competition हो रहा है तो आप ये दो questions भी नहीं छोड़ सकते हैं क्योंकि ये दो questions आपका merit decide कर सकते हैं आपका R या पार इनी दो नंब PSE level के exam की तयारी कर रहे होते हैं तो जो भी topics मैंने यहां पर लिखे आवे यह पढ़ने ही पढ़ने थे इनका कोई चारा ही नहीं था क्योंकि UPSC के mains के exam में इन में से सवाल आ जाता है UPSC के prelim के exam में भी आप तीन चार पांच कितने भी questions आप expect कर सकते हैं क्योंकि religion बड़ा एक important topic है UPSC का hot subject favorite topic है religion में भी दो religion बड़े फेवरिट है ठीक है वह भी बता देता हूं अगर आप में से कोई future में तयारी करेगा आप में से future में अगर कोई भी PSE level के exam की तयारी करेगा तो religion बड़ा फेवरिट topic होता है PSE का और religion में भी दो ही religion बड़े फेवरिट होते हैं एक होता है Buddhism दूसरा होता है जैनिजम बाकी किसी religion पर सवाल नहीं पूछते है more or less जैनिजम से भी फेवरिट बुदिजम है तो 70, 30, 60, 40 आप करके चल सकते हैं 60, 40 कि 60 पतिशत question आने का chance है कि बुदिजम से ही पूछा जाएगा 40 पतिशत chance है कि जैनिजम से भी सवाल आएंगे बट religion से आपके paper में सवाल जरूर आएंगे या आप expected रखिए रखिए आपके PC level के paper में बट हम PC level की तयारी नहीं गर रहे हम तयारी कर रहे हैं जमू कश्मीर सर्विस सेलेक्शन बोर्ड के recruitment test की और उसमें 20 केवल एक या दो question आपके इ कि यहां दो सवाल भी हमारे paper में आते हैं तो भाई हम लोग वो attempt कर पाए हम लोग वो attempt कर पाए वरना क्या हो जाएगा लुटिया डूब सकती है हमारी तो लुटिया नहीं डूबानी है ठीक है paper अच्छे से attempt करना है तो सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे important that will be paintings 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 हमें जरूर पढ़नी ही पढ़नी है ठीक है paintings हमें पढ़नी ही पढ़नी है इसके बाद dance forms वाला जो topic है वो हमें पढ़ना ही पढ़ना है no other इसमें कोई option नहीं है अगला world heritage sites ये भी हमें पढ़नी ही पढ़नी है UNESCO वाली मैं लिख देता हूं तो ये भी हमें पढ़ना ही पढ़ना है so एक टॉपिक रहा paintings दूसरा रहा dance form तीसरा रहा यू वर्ड हरिटेज साइट्स फोर्थ कि इंडियन आर्किटेक्ट्चर ये बड़ा थोड़ा lengthy topic सबसे इसमें यही रहेगा बट इसको भी हमें पढ़ना है इंडिन आर्किटेक्ट्चर को भी राइट ये हमें पढ़ना पढ़ना है राइट नेक्स जो हम पढ़ेंगे fairs and festivals ये भी बड़े इंपोर्टेंट fairs and festivals so paintings dance forms world heritage site Indian architecture fairs and festivals राइट ये हमें पढ़ना है इसके बाद हम जो पढ़ेंगे awards काफी सारे awards दिये जाते हैं plus इसको हम लोग अपने current affairs से भी link करेंगे किस से link करेंगे current affairs से इसको हम अपने current affairs से भी link करेंगे आप देख लिए वर्ट हरिटेस साइट कुछ 40 in number है इसको discuss करना है dance forms जो है इनको plus national फिर इजनल भी पढ़ेंगे plus जमू कश्मीर में क्या-क्या dance forms है क्योंकि paper तो हम यहां का दे रहे हैं तो यह पढ़ना ज़रूरी paintings में हम जो मारा main focus रहेगा वो रहेगा murals पे plus miniature paintings पे और प्लस original paintings पे प्लस फ्लोर डेकॉर टेक्नीक्स पे इंडिन architecture में आपको explain कर चुका हूँ fair festivals हम लोग इंडिया के दो discuss करेंगे plus हमारा major focus रहेगा जमू कश्मीर के फियर फेस्टिवल जैसे आपके जमू के लदाख में एक फेस्टिवल होता है लोसर तो लोसर कहां celebrate करता और कौन सी कमुनिटी करती है वह पढ़ेंगे जैसे है आपका फेर मोहरम की ओता है क्या होता है इसको discuss करना है फिर आपका दिवाली आ गया क्यों होता है क्या होता है जैसे आपका मेला बहुफोट नहीं ुशुटी होती ही मिला भूफ वोट के दिन तो क्या होता है इस दिन क्यों मनाया जाता है ठीक है आपका जिडी मिला वन ओफेमस टूरिस एट्रैक्शन जिन जम्मू जिडी मिला ठीक है तो इसके बारे में पढ़ना है तो यह सब चीजे हम लोग यहां पढ़ेंगे प्लस अगर किसी को अवार्ड कोई दिया गया है साहित अकाडमी अवार्ड जमू कश्मीर से प्रॉमिनेंटली किसी को दिया गया है पास्ट में यहां भी कुछ हाल फिलाल चार-पांच सालों में तो उसको हम लोग डिसकस करेंगे और कोई अगर करेंट अफेर्स में आर्ट अनको भी हम लोग दिसकस करेंगे सो जेके एससवी के एक्जाइम के लिए यह सब टॉपिक्स बड़े इंपोर्टन है अल आर इंपोर्टन इनी टॉपिक्स में से आप अपने एक दो जारा महरवान आप जेके इससवी होगी तो तीन सवाल आप यहीं से एक्सपेक्ट कर सकते हैं राइट सो हमें पढ़ना है छे साथ टॉपिक्स में लिखे तो आराउंड आठ दस लेक्चर में हम इसको खतम करने का कोशिश करेंगे कम में हो गया जारा अच्छी बात है जारा लग गए वो भी देख लेंगे बट हां इसको हम आने वाले अफता दस दिन में हम इसको खतम करने की लेंग्वेज़ जैसे एक टॉपिक है तो लेंग्वेज़ का टॉपिक किसी सर ने आपके साथ डिसकस किया हुआ है उसके अलावाद जो भी टॉपिक्स मैंने में मेंशन किये हैं अभी आज आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं जो मैंने ब्लाक कलर से लिखे हुए हैं तो ये सब टॉपिक्स मैं आपके साथ डिसकस करने वाला हूँ वन ब्यगंवान अगर आप वो पूरा उप played पढ़ के जाते हैं एक्जाइम के लिए आपने इतने इंपट आउट्पुट रेश्यो की बात करें एक्जाइम के लिए उतना सारा पढ़ने क्यावशक्ता नही है क्योंकि अगर आप वो पढ़ लेंगे वो अराउंड कम से चार सू पानसो पेजिस बन जाएंगे इतने नोट्स हो जाएंगे वो और अगर आपको पानसो पेज पढ़ना है उसके बाद आपको एक सवाल या दो सवाल पेपर में आते हैं तो उसके वर्थ नहीं में मेजर कौन-कौन से डांसर्स है जो भरत नाटिम परफॉर्म करते हैं तो यह सवाल पेपर में आते रहते हैं राइट सो हम लोग इन ही पर जारा टार्गेट करेंगे आखिटेक्चर पर इसले टार्गेट जारा कर रहे हैं क्योंकि बड़े-बड़े मॉनुमेंट्स करेंगे इंडियन डांस फॉर्म्स को पढ़ेंगे युनिस्को वर्ल्ड हरिटेज साइट से इंडिया को हम डिसकस करेंगे इंडियन आर्खिटेक्चर को डिसकस करेंगे फेर्स एंड फेस्टिवल्स को डिसकस करेंगे इंडिया जमो कश्मीर दोनों हमारा टार्गेट पर रहेगा और awards जो recently दिये गए हैं या पहले भी जमोकश्मीर से किसी prominent personalities को आपके performing arts में उनको discuss करेंगे और current affairs में अगर कुछ important हुआ है जैसे UNESCO World Heritage Site 2020 तक है 3080 हुआ करती थी 2021 में 2 sites add हुई 2 sites add हुई तो वो 2 sites कौन सी है वो discuss करना वड़ा important है क्योंकि वो नहीं नहीं बनी है right so यह हमारा पूरा exam का जो Indian art and culture में हम discuss करेंगे वो आपके board पर है right so hope यह तो आठ introductory lecture था कल से हम इसको शुरुआत करेंगे ठीक है one by one सब topics को एके करके हम लोग discuss करने वाले है so bye bye and have a nice day